अगर आप nothing phone या nothing phone 2a use करते हो तो बहुत सारे एआई कैपेबिलिटीज़ ऐड किया गया है अपडेट के बाद, जो कि मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। ai features जो इस फ़ोन को और भी बेहतर बना देता है और डेफिनेटली बहुत कुछ आप कर सकते हो ai features से सिर्फ nothing phones में। तो कार्ल पे जो है वो एक्चुअली देखा कि कौन सा एआई कौन सा फ़ोन से लिंक है। जैसे आईफोन का है सीरी और एंड्रॉयड का है डेफिनेटली गूगल का असिस्टेंट और अभी आप बोल सकते हो गूगल बर्ड। लेकिन कार्ल पे इस फ़ोन को पूरा का पूरा यूनिक और अलग बनाना चाहता था, तो वो एक्चुअली सोचा और सोच के इसको अलग बनाने के लिए नया एक इंटीग्रेशन लाया। जैसे एम एस फिट वॉचेस के लिए हम लोग एलेक्सा इंटीग्रेशंस देखे थे, लेकिन इसमें सारे के सारे असिस्टेंट्स को छोड़ के ये चैट जीपीटी को चूज़ किया और चैट जीपीटी के साथ सारे के सारे इंटीग्रेशन कर दिया। जैसे उन लोगों का ईयरफोन्स भी आ रहा है अभी चैट जीपीटी इंटीग्रेटेड। आपको पता ही है आप ईयरफोन्स से चैट जीपीटी के साथ डायरेक्टली कम्युनिकेट करके क्वेश्चंस का आंसर ले सकते हो। और इसका जो nothing phone से या nothing का सारे प्रोडक्ट्स है सारे के अंदर चैट जीपीटी बहुत अच्छे से इंटीग्रेट किया है वो लोग और इसका जो फीचर्स है वो इंक्रीज कर दिया है चैट जीपीटी के लिए। तो पहले देख लेते हैं क्या क्या ai features इंप्लीमेंट किया है। तो अगर आपको tech related tips and tricks चाहिए तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसा वीडियोस लाता रहता हूँ चैनल पे। तो सबसे पहले जो इंटीग्रेशन हुआ है चैट जीपीटी का वो है चैट जीपीटी विजेट्स। तो अलग से विजेट्स आए बहुत सारे, आप देख सकते हो। विजेट में दो विजेट आए, सिंगल और मल्टीपल। ऑब्वियसली मैं मल्टीपल को चूज़ करूँगा क्योंकि तीनों ऑप्शन मुझे एक साथ मिलता है। तो इधर पे आप देख सकते हो जैसे ही मैं क्लिक किया चैट जीपीटी में चला गया और चैट जीपीटी में जाके मैं कुछ भी पूछ सकता हूँ और इधर से आंसर ले सकता हूँ। ये एक वे है। और एक जो वे है, मैं स्लाइड अप किया, ये वॉइस चैट जीपीटी, कुछ भी पूछो चैट जीपीटी से वो आपका आंसर दे देगा। तो ये भी मुझे बहुत बढ़िया लगा। और उसके बाद आता है ये वाला इमेज चैट जीपीटी। तो कुछ भी आप इमेज सेंड कर सकते हो चैट जीपीटी का। और डेफिनेटली ये वाला जो फीचर है पेड वर्जन में रखे हैं लोग अभी के लिए, लेकिन बाद में फ्री भी हो सकता है। और इमेज आप एक्चुअली अपलोड करके चैट जीपीटी में पूछ भी सकते हैं। मैं थोड़ी देर में बताता हूँ इस फ़ोन से कैसे आप कर सकते हो। ये है चैट जीपीटी इंटीग्रेशन। और भी इंटीग्रेशन है, क्या इंटीग्रेशन है हम लोग देख लेते हैं। सब कोई भी डॉक्यूमेंट पे हो और डेफिनेटली इसका कोई भी स्क्रीन पे आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और स्क्रीनशॉट लेने के बाद चार ऑप्शन आता है। पहले तीन ऑप्शन आता था, एक है चैट जीपीटी और इमेज एक्चुअली डायरेक्ट आप चैट जीपीटी को सेंड करके इसमें पूछ सकते हो कुछ भी। तो आप देख सकते हो इमेज का जो चीज़ लिखा है वो मुझे <laughs> बोल दे रहा है क्या क्या है इमेज के बारे में, समरी क्या है, सब कुछ आप देख सकते हो। तो ये वाला फीचर बहुत सारे ऐप्स में मैं ये पेड फीचर देखता हूँ, जैसे मिड जर्नी हो गया, ai features. चैट जीपीटी में ये वाला फीचर फ्री कर दिया है। nothing phones में बहुत ही मुझे अजीब लग रहा है। कुछ दिन पहले भी ये पेड फीचर था, आप देख सकते हो इधर में ये वाला फीचर जो है ये पेड करके रखा है अभी भी, लेकिन हम लोग ऐसे करके इमेज को अपलोड कर सकते हैं और कुछ भी पूछ सकते हैं। जैसे ये वाला आर्टिकल मैं क्लिक करता हूँ और ये वाला भी सेम करता हूँ, एक स्क्रीनशॉट लेता हूँ, चैट जीपीटी के पास भेजता हूँ। कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है, मैं सिर्फ अपलोड करता हूँ इसको और देखता हूँ क्या बोलता है। तो पूरा का पूरा डॉक्यूमेंट या इमेज जो आप भेजेंगे चैट जीपीटी में, इसको स्कैन करेगा पहले। स्कैन करने के बाद एक समरी दे देगा जो मुझे बहुत ही बढ़िया लगा। तो आप देख सकते हो ये समरी दे रहा है मुझे उस स्क्रीनशॉट का, और पूरा का पूरा सब कुछ बोल रहा है कि क्या है डॉक्यूमेंट में, क्या चीज़ है। और एक जो चीज़ मैं बहुत ही बहुत ही बढ़िया लगा मुझे, कैमरा अगर मैं खोलता हूँ, कैमरा खोलने के बाद भी मैं कोई भी वॉच पहना हूँ तो वॉच का एक फ़ोटो लेता हूँ और वॉच का फ़ोटो लेने के बाद इस फ़ोटो को मैं चैट जीपीटी में अपलोड करके देखता हूँ क्या बोलता है। मैं शेयर में जाता हूँ और शेयर में जाके इधर चैट जीपीटी का ऑप्शन मिलेगा, मुझे सिर्फ इसको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद मैं इसको अपलोड करता हूँ तो देखता हूँ कि क्या बोलता है। चलिए, तो इधर पे आपको दिखा रहा है कि this is a sporty rugged looking smart watch, तो सारे के सारे इंफॉर्मेशन दे रहा है। और सबसे अजीब चीज़ जो ह्यूमन आई भी डिटेक्ट नहीं कर पाएगा, मेरा जो वॉच का इमेज लिया था उसमें बैटरी अभी आप देख सकते हो इधर हंड्रेड परसेंट दिखा रहा है। तो आप मैं बिलीव नहीं कर पाए, ये एक्चुअली ये भी बोल रहा है कि battery life is at hundred percent. तो कोई भी ह्यूमन आई, नेकेड आई में ये चीज़ बहुत लोग <laughs> नहीं देख पाएगा, लेकिन चैट जीपीटी इतना एडवांस्ड हो गया है कि इमेज का, कोई भी चीज़ का, आपका वॉच का, कोई भी चीज़ को इतना माइन्यूटली देखता है कि उसका बैटरी भी आपको बोल रहा है और सारे के सारे इंफॉर्मेशन दे रहा है। तो ये एआई का जो इंटीग्रेशन है मुझे बहुत ही बढ़िया लगा चैट जीपीटी का, और सारे के सारे कुछ आप कर सकते हो। नेक्स्ट जो इंटीग्रेशन है वो है वॉलपेपर में। तो वॉलपेपर में मैं अगर कस्टमाइजेशन में जाता हूँ तो इधर पे मोर वॉलपेपर्स में क्लिक करते ही मुझे एक ऑप्शन मिलेगा क्रिएट का, और इधर में मैं एआई के सहारे कोई भी इमेज क्रिएट कर सकता हूँ जो बहुत सारे फ़ोन्स पे मिसिंग है। सैमसंग में आपको मिलेगा बहुत सारे एआई फीचर, लेकिन ये एआई फीचर मुझे बहुत ही बढ़िया लगा। तो क्रिएट वॉलपेपर में क्लिक करते ही एक अलग सा ही एनिमेशन आएगा और एनिमेशन के साथ एक वॉलपेपर आप क्रिएट हो जाएगा। और आपको अगर दूसरा डिज़ाइन भी चाहिए वो भी रिक्रिएट में क्लिक करके क्रिएट कर सकते हो और एक डिज़ाइन भी आ जाएगा। तो ये एक्चुअली बहुत ही बढ़िया फीचर लगा एआई के साइड से, और इसको आप सेव भी कर सकते हो। उसके बाद का जो फीचर है वो बहुत सारे लोगों को पता है, लेकिन फिर भी मैं बोल देता हूँ। तो इमेज के नीचे पे आपको लेंस का ऑप्शन मिलेगा, लेंस में क्लिक करना है और इमेज को देख के आपको सारे सजेशन दे देगा कि कौन सा वॉच है। डेफिनेटली जैसे आप कोई स्क्रीनशॉट लिए हो उसका भी आप सर्च कर सकते हो, कोई भी टेक्स्ट आप कॉपी कर सकते हो, सारे के सारे ऑप्शंस मिलेगा। और इधर पे आप देख सकते हो आप ट्रांसलेट भी कर सकते हो इसको लाइव कोई भी लैंग्वेज में। तो ये वाला फीचर भी बहुत ही अच्छा है और ये एंड्रॉयड का फीचर है, ये आपका nothing का फीचर नहीं है, लेकिन फिर भी मैं बता दिया ये आई फीचर आपका फ़ोन्स में अवेलेबल है। और डेफिनेटली ये आपको कैमरा ओपन करते ही इधर पे एक स्मॉल आइकन मिलेगा, इसको क्लिक करते ही आपको मिल जाएगा। कोई भी चीज़ आप लाइव ट्रांसलेट कर सकते हो, कौन सा चीज़ है उस पूछ सकते हो, सब कुछ हो सकता है। तो ये सारे ai features अभी nothing phone के अंदर अवेलेबल है और फ्यूचर में और भी ai features आने वाला है। चैट जीपीटी और भी एडवांस्ड हो जाएगा और फ्री वर्जन में भी और भी फीचर्स आ जाएगा, जो कि बहुत ही बढ़िया फीचर्स है। तो यही बोल के मैं इस वीडियो को एंड करना चाहता हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसा वीडियोस लाता रहता हूँ चैनल पे। तो आज के लिए बस इतने ही, आपका दिन शुभ रहे।